अगर उन्होंने जिन्दकी में कुछ भी पाल या जो पालने चाहता है तो जिन्दकी पर के लिए उनको खुशी मिल जाएगी लेकिन ऐसा नहीं होता है हना happiness ही success होती है तो जिन्दकी में आपको ये decode करना होता है कि ऐसा कौन सा काम करें ऐसी कौन सी field में कुछ करें जहांपे आप जिस कामको पसंद करते हो जहांपे आप वो काम करके खुश रह सको क्योंकि खुशी ही success है success से खुशी नहीं आती है लोगों को ऐसे लगता है कि success से खुशी आती है लेकिन ऐसा नहीं है it is a vice versa process अपने आप में जिन्दगी में खुश रहना ही सबसे बड़ी success होती है आप दुनिया में देखो होंगे आप इस बारे में ध्यान रखोगे और लाइफ में हैंने हैप्टीनेस को ज्यादा प्रैरेटी देऊगे रैधर की सक्सेस को अल्राइट चलिए आगे बात करते हैं आज के देंदू के तयार है कोई दिक्कत नहीं है यहाँ पर राजस्तान के एलेक्शन से और यहाँ पर दोस्तों मेरे सरेमनी का दिखाया गया है आम आद्मी पार्टी सुप्रीम कोट चले गई है क्योंकि एमसीडी के मेर के एलेक्शन जो की नहीं हो पा रहे है यहाँ पर दोस्तों जेडीउ को लेकर है और बाकी फ्रेंट पेज पर कुछ भी नहीं है तो यह दो न्यूस है एक यह और एक यह इनके बारे में हम लोग चर्शा करने वाले हैं देको इस बार रेपब्लिक दे के की देखने को मिली ठीक है क्या क्या स्पेशल है एक तो हमने खुद के हमारे इंडिजिनियस आंप का डिस्प्ले किया और दूसरा वोमेन पावर जो की इस बार की थीम भी थी तो अमने इस बार हमारी खुद की जो फील्ड गन है वो यूस कर यह और पहले वाले जो विडे का सेलिब्रेशन कर्तव पत्थ के ऊपर जो कि रेनुवेट किया गया पहले राजफत हुआ करता था उस जगे पे किया गया और देश के सारे डिनेटरीज जो कि आप आपको देखने को मिलते हैं अल्राइट अब इसके अगर आप देखोगे तो हमने कई सारे हमारे क् ए pasti अपे बेजाबा था तो अगर आप देखोगे तो सबसे पहले women empowerment के लिए Indian Air Force और Navy का contingent है lead by all women officers ये देखने को मिला first time ऐसा हुआ है इसके अलावा Navy के 144 sailors है उसको commander दिशा ने वो lead किया Air Force का भी इसी तरीके से था इसके अलावा जो CRPF है उनकी भी एक all women marching contingent यहाँ पे देखने को मिला इसके अलावा तरीपूरा ने भी जो अपना टैबलू जो दिखाया जो यहाँ पे होता ना कि हर एक राज्या है जो कि अपनी अपनी जाकी यहाँ पे पेश करता है तो तरीपूरा ने जो है women empowerment को लेकर जो women का contribution रहा है वहाँ के GDP में वहाँ के कामों में वह यहाँ पे शोकेस किया और राइट किरला ने भी दोस्तों कुछ अपने traditional women empowerment को लेकर जो उनके artistic काम होते हैं उसको यहाँ पे शोकेस किया तो यह सब बहुत ही popular इस बार जो है वो चीज़े हमें देखने को मिली तो इसलिए यहाँ पे headline के अंदर आपको indigenous power और women empowerment ये दो वर्ड आपको देखने को मिले हैं क्योंकि हमने हमारे खुद के weapon और women power ये दो चीज़े हैं चोकि हमने शोके